1970s, 1980s और अर्ली 90s में Bollywood या पर्टिकुलरली इंडियन सिनेमा में एक जॉनर काफ़ी फल फूल रहा था और वो था इच्छाधारी नाग नागिन की कहानियाँ। Half humans and half snakes का कॉन्सेप्ट कोई फिक्शनलाइज मिथ नहीं है, बल्कि ये कॉन्सेप्ट हिंदू माइथोलॉजी से लिया गया है। नाग नागिन के बारे में हमने कई सारी बातें सुनी या देखी है, जैसे कि बीन के धुन कर सुनकर वो खींचे चले आते हैं, नागमणि का रहस्य और किस तरह से अगर कोई इंसान के हाथ वो मणि लग जाए तो वो दुनिया का सबसे शक्तिशाली इंसान बन जाता है, या फिर कैसे नाग को मारने के बाद उसकी साथी के आंखों में मरने वाले की तस्वीर खिंच जाती है। ये सारी कहानियाँ मुझे बचपन से ही काफ़ी अट्रैक्टिव लगी है और आज भी लगती है। हेलो फ्रेंड्स, Cinevanshi के नए एपिसोड में मैं अभिरव शेट्टी आप सबका वेलकम करता हूँ। आज के ये एपिसोड में मैं बताऊंगा कि कैसे इस जॉनर को Bollywood mainstream में कमबैक करना चाहिए और कैसे स्मार्ट कहानी और यूनिक ट्रीटमेंट के दम पर नाग नागिन की स्टोरीज नए जनरेशन को अपील कर सकती है और कैसे इस टाइप की फिल्में हिट हो सकती है बशर्ते इन्हें कोई अच्छा डायरेक्टर डायरेक्ट करे। मगर वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ मेरे चैनल Cinevanshi को सब्सक्राइब करना ना भूलिए to get more interesting content. Let's start the video. Bollywood के इतिहास में नाग नागिन पर बनी अगर कोई पहली फिल्म थी तो वो है वैजयंती माला और प्रदीप कुमार स्टारर नागिन, जो 1954 में रिलीज़ हुई थी। दो कबीलों के बीच की गहरी दुश्मनी में एक प्रेम कहानी का जन्म होता है। इसमें नाग है प्रदीप कुमार और नागिन है वैजयंती माला। इस फिल्म का गाना मन डोले मेरा तन डोले काफ़ी हिट हुआ। इस फिल्म का एक और गाना है मेरा दिल ये पुकारे आजा। ये गाना 2021 और 2022 में इंस्टाग्राम के कई सारे रील्स में फेमस हुआ था। सेवेंटीज़ के मशहूर फिल्म मेकर राजकुमार कोहली ने 1976 में लेकर आए थे फिल्म नागिन। ये एक बड़े बजट की फिल्म थी। इस फिल्म में उस दौर के सारे नामचीन एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस नजर आए थे। इस फिल्म की कहानी दोस्तों के ग्रुप की है जो जंगल में नाग नागिन की प्रेम लीला देखने चले जाते हैं।
इन्हीं दोस्तों में से एक अनिल धवन नाग को गोली मार देता है। बस यहीं से शुरू होती है नागिन का बदला। फ़िल्म में जितेंद्र और रीना रॉय ने इच्छाधारी नाग नागिन का किरदार निभाया। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट रही, क्योंकि तब के हिसाब से ये फ़िल्म काफ़ी यूनिक थी। जो जिस तरह की मसाला फ़िल्में उस दौर में आ रही थी, उन सबसे अलग और यूनिक थी नागिन की कहानी, और दर्शकों ने इस क्लासिक को हाथों हाथ लिया। ठीक इसके 10 साल बाद यानी कि 1986 में श्रीदेवी स्टारर नगीना रिलीज़ हुई। इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर बेहतरीन बिज़नेस किया और इसे ब्लॉकबस्टर का स्टेटस हासिल हुआ। श्रीदेवी और अमरीश पुरी के लुक और अभिनय ने बाकी सारे एक्टर्स को ओवरशैडो किया। ये फ़िल्म श्रीदेवी के करियर की one of the best films में काउंट की जाती है। बचपन में न जाने कितनी ही बार टीवी पर मैंने फ़िल्म देखी और ये फ़िल्म आज भी मेरी one of the favourite films की लिस्ट में आती है। इस फ़िल्म को आज बॉलीवुड में कल्ट स्टेटस हासिल है। फ़िल्म में श्रीदेवी का नागिन डांस इतना फ़ेमस हो गया कि शादियों में कई सारे हमारे अंकल्स या कज़िन इस धुन पे नाचते हुए हमें दिखाई देते हैं। ये इंस्टाग्राम और फेसबुक पे काफ़ी वायरल होते हैं ये क्लिप्स। आज के ज़माने में सीक्वल्स का कॉन्सेप्ट काफ़ी आम हो चुका है और लगभग बॉलीवुड का हर टॉप डायरेक्टर सीक्वल्स की बहती गंगा में हाथ धोना चाहता है। मगर 80s में डायरेक्टर हरमेश मल्होत्रा ने सीक्वल्स पर दांव खेला। नगीना के हिस्टोरिक सक्सेस से इंस्पायर होकर इसका सीक्वल निगाहें बनाया। इस बार ऋषि कपूर की जगह ली सनी देओल ने और अमरीश पुरी की जगह अनुपम खेर नज़र आए। मगर निगाहें को दर्शकों ने सिरे से नकार दिया और इस फ़िल्म की ऐसी हालत देखकर रमेश मल्होत्रा ने इस फ़िल्म के थर्ड पार्ट नगमे को कैंसिल कर दिया। अनलाइक आज के दौर में जब फिल्म्स के सीक्वल्स ज़बरदस्ती हमारे माथे पर थोप दिए जाते हैं, मेकर्स सीक्वल्स का लॉलीपॉप लेकर हमेशा आते हैं हमारे पास ताकि हम फ़िल्मों को हिट करवाएँ। मगर कुछ सीक्वल्स अच्छी होती है तो कुछ बेहद ही ख़राब रहती है। बॉलीवुड में भेड़ चाल का चलन है। एक जॉनर हिट क्या हो गई कि सब उसी सक्सेस मॉडल को कॉपी करने की कोशिश करते हैं। राजीव कपूर और मंदाकिनी राम तेरी गंगा मैली के हिस्टोरिकल सक्सेस के बाद 1989 की फ़िल्म नाग नागिन में नज़र आए थे। मगर ये फ़िल्म कब आई और कब चली गई किसी को कुछ पता नहीं। फिर इसके बाद नागिन के बैंड वैगन को ज्वाइन किया नीतीश भारद्वाज, जिन्हें हम महाभारत में कृष्णा के रोल में याद करते हैं। वो और मीनाक्षी शेषाद्री फ़िल्म नाचे नागिन गली गली में नज़र आए, जो भी काफ़ी डिजास्टर साबित हुई। फिर तू नागिन, मैं सपेरा, नागमणि, ये फ़िल्में भी फ्लॉप रही।
ईयर 1990 में जितेंद्र और रेखा स्टारर शेषनाग रिलीज़ हुई। इस फ़िल्म में इच्छाधारी नाग नागिन बने थे जितेंद्र और माधवी। इस फ़िल्म में रेखा, ऋषि कपूर और मंदाकिनी के साथ साथ डैनी डेन्जोंगपा भी नज़र आए थे। वो इस फ़िल्म में अघोरी तांत्रिक का किरदार निभा रहे थे। ये फ़िल्म तब तो फ्लॉप रही, मगर टीवी पर इसे बाद में काफ़ी पसंद किया गया। 1991 में रिलीज़ हुई थी तुम मेरे हो, जो आई थी कयामत से कयामत तक के सक्सेस को एनकैश करने के लिए। आमिर खान और जूही चावला फ़िल्म के लीड रोल में थे। इसे बनाया था आमिर खान के पिता ताहिर हुसैन ने। ये उनकी करियर की इकलौती डायरेक्टोरियल फ़िल्म थी। ये फ़िल्म भी बॉक्स ऑफ़िस पर चारों खाने चित हो गई। बाद में 2002 में आई जानी दुश्मन एक अनोखी कहानी। इस फ़िल्म को बनाया था राजकुमार कोहली ने, वही जिन्होंने 1976 की नागिन जैसी कल्ट फ़िल्म लेकर आए। ये फ़िल्म उनकी 70s की दो ब्लॉकबस्टर फ़िल्मों के लिए एक ट्रिब्यूट थी, नागिन का कॉन्सेप्ट और फ़िल्म का टाइटल उनकी 1979 की hit film man turned bear demon वाली जानी दुश्मन की टाइटल से ली गई थी। मगर ये फ़िल्म इतनी बड़ी डिज़ास्टर हो गई कि राजकुमार कोहली का प्रोडक्शन हाउस हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गया। प्लस मल्लिका शेरावत की फ़िल्म हिस जो 2010 में आई थी, वो फ़िल्म भी काफ़ी बुरी थी। जिस कॉन्सेप्ट पर फ़िल्में बनाना एक ज़माने में कामयाबी की गारंटी माना जाता था, आज वही जॉनर छोटे पर्दे पर शिफ्ट हो चुका है और एक मीम मटेरियल बन चुका है। आए दिन सोशल मीडिया पर एकता कपूर के नागिन सीरीज़ की कोई क्लिप मुझे नज़र आती है, जिसे देखकर हँसी आती है और हैरानी भी कि कौन ऐसे टाइप के शोज़ आज के दौर में देखता है। इतना ख़राब वीएफएक्स प्लस प्लॉट ऐसा जिसे सुनकर आप लोट-पोट होकर हँसते रहोगे, और गाने जो बिल्कुल भी ओरिजिनल नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि नागिन जॉनर का इंडियन टेलीविज़न में कचरा कर दिया है। बीच बीच में सब टीवी पे एक शो आया था इच्छा प्यारी नागिन, जिस ये जॉनर में थोड़ा कॉमेडी एलिमेंट डालने की कोशिश की, मगर ये शो कुछ खास नहीं चला। अगर हम विंटेज एरा की बात की जाए तो एटीज़ में रामानंद सागर का एक सीरियल आया था विक्रम बेताल। इस शो के लास्ट एपिसोड में दीपिका चिखलिया ए के ओरिजिनल सीता माँ नागिन के रोल में नजर आई थी। और नाइन्टीज़ के डेकेड में जी टीवी पर रामसे ब्रदर्स नागिन नाम का एक सीरियल लेकर आए थे, जो तब के हिसाब से काफ़ी फेमस हुआ था। जानी दुश्मन एक अनोखी कहानी मीमर्स की फेवरेट फ़िल्म बन चुकी है। इस फ़िल्म के ख़राब वीएफएक्स एक एग्जाम्पल के तौर पे दिखाए जाते हैं कि किस तरह से फ़िल्म में ख़राब वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है। ये फ़िल्म Bollywood की वर्स्ट फ़िल्मों की लिस्ट में हमेशा टॉप स्लॉट में रहती है।
टीम Cinevanshi का ये मानना है कि ये जॉनर Bollywood के mainstream Space में कमबैक कर सकता है, बशर्त इसको मैडॉक फिल्म्स जैसा कोई बड़ा प्रोडक्शन हाउस बनाए। मैडॉक फिल्म्स अपने सुपरनैचुरल यूनिवर्स में नाग नागिन के कॉन्सेप्ट को ऐड ऑन कर सकते हैं। कहानी को थोड़ा मॉडर्नाइज बनाया जाए, मतलब नागिन को एकदम सुपर हीरो जैसे वंडर वुमन जैसा दिखाया जाए और प्लस कुछ फेमस इंडियन फोकलोर, ये ये एलिमेंट्स ऐड होंगे तो ये कॉन्सेप्ट नए ज़माने के दर्शकों को काफ़ी अट्रैक्ट करेगा। We strongly feel Amar Kaushik जैसा डायरेक्टर Nagverse के साथ जस्टिस कर सकता है। अगर अमर कौशिक मना कर देते हैं तो एस एस राजामौली भी एक अच्छे ऑप्शन है। अरे जब मक्खी जैसी फिल्म हिट हो सकती है तो Nagverse क्यों नहीं। We also feel कि कांतारा के ऋषभ शेट्टी भी इस टाइप की फिल्में बना सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो बरसों के बाद Nagverse Bollywood के mainstream Space में कमबैक करेगा और एक बार अगर ऐसी टाइप की फिल्म हिट हो गई तो बस फिर से वो नागिन फिल्मों का एरा रीस्टार्ट हो जाएगा। तो ये था मेरा वीडियो Nagverse को Bollywood के कमर्शियल स्पेस में एंट्री पाने की। I hope you like the video. अगर आप मुझसे फेसबुक या इंस्टाग्राम पर कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये रहा मेरा फेसबुक और मेरा इंस्टाग्राम आईडी और साथ ही मेरे चैनल का इंस्टाग्राम आईडी। तब तक अपना ख्याल रखिए, take care and be safe. जय श्री राम, जय श्री कृष्णा।